Welcome back. अब एक आप देख रहे हैं मुकाबला, और वक्त मुकाबला का है, लेकिन बात होगी सिर्फ और सिर्फ चुनाव की आज, क्योंकि चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है। 19 अप्रैल से चल के 1 जून तक मतदान होगा सात चरणों में, और फिर 4 जून को होगी वोटों की गिनती, यानी 4 जून को आपको पता चलेगा कौन होगा देश का अगला प्रधानमंत्री। लगातार तीसरी बार नरेंद्र मोदी, या इसमें कोई शक है कोई और मारेगा मारेगा बाजी। और हम बड़े बड़े राज्यों की बात आज करते चले, वो राज्य जो तय करने वाले हैं इस नतीजे को, यूपी, पश्चिम बंगाल, बिहार, महाराष्ट्र, इन चार राज्यों में है वो चाबी, वो चाबी जो खोलेगी दरवाजा उस सेवन एलकेएम का, जहां आपको पता चलेगा कौन काबिज होने वाला है देश की सबसे बड़ी हॉट सीट पर, मतलब देश के प्रधानमंत्री की कुर्सी पर कौन बैठेगा। इन चारों राज्यों की आज हम चर्चा करेंगे। हमने कुछ हद तक यूपी की चर्चा की, लेकिन पश्चिम बंगाल में बहुत कुछ बदल सकता है अगले एक महीने के अंदर, जब पहला वोट पड़ने जा रहा है, यानी पहले चरण का मतदान होगा। पश्चिम बंगाल की 42 सीटों में क्या कुछ बदला है पिछले कुछ दिनों के अंदर? सीएए की घोषणा हो चुकी है। सीएए का पश्चिम बंगाल में एक बहुत बड़ा असर पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अब देखते हैं ये 42 सीटें किस तरीके से आगे बढ़ती हुई या बदलती हुई हमें दिखाई दे रही है। इसमें भावेश झा ने दूसरा सर्वे कर लिया है, आपको बता दूं, और वो जो दूसरा सर्वे है उसने कुछ सूरत बदल दी है। ये बदली है सूरत दोस्तों। पश्चिम बंगाल का दूसरा सर्वे देख रहे हैं आप IndiaTV और सीएनएक्स का। नंबर वन पार्टी पश्चिम बंगाल में अब बीजेपी बनती हुई दिखाई दे रही है। 21 सीटें बीजेपी को मिल सकती हैं 42 में से। तृणमूल कांग्रेस पिछले तीन चुनावों में पहली बार नंबर वन पोजीशन से नीचे आती हुई दिखाई दे रही है हमें 20 सीटों पर, और इंडिया अलायंस मतलब कांग्रेस पार्टी को केवल एक सीट। फिर ये बता दूं आपको, बड़ी खबर है, IndiaTV सीएनएक्स के दूसरे सर्वे में पश्चिम बंगाल में बड़ा उलटफेर, बीजेपी बन सकती है सबसे बड़ी पार्टी 21 सीटों के साथ। टीएमसी दूसरे नंबर की पार्टी पर फिसल रही है 20 सीटों के साथ। ये कौन सी सीटें बदली हैं ये भी आपको बता दूं, ये सीएए का इफेक्ट है। आ जाइए भावेश मेरे साथ, भावेश आएंगे मेरे साथ, आपको बताएंगे कौन सी सीटें इधर से उधर हुई हैं और किस वजह से, क्यों है ये बदलाव। आपने जब पहला सर्वे दिखाया था, हमने चार पांच रोज पहले आपको पहला सर्वे दिखाया था सीएनएक्स IndiaTV का, उसमें ये बिल्कुल बदला हुई थी तस्वीर। टीएमसी 21 पर थी, बीजेपी 20 पर थी, अब बीजेपी 21 है, टीएमसी 20 पर है। क्या बदला?
देखिए, इस बीच में जो हमने लास्ट सर्वे किया था उसके बाद जो डेवलपमेंट हुई, दोनों पार्टियों ने, टीएमसी ने पूरे बयालीस के बयालीस कैंडिडेट अनाउंस किए, जिसमें बहुत एक आ, बहुत मिस्टेक किया गया। लगभग कई ज़्यादा फिल्म स्टार को, क्रिकेटर को, बाहरी को, जो एक ममता बनर्जी का जो एक कैंपेन होता था माँ माटी मानुस, जो स्थानीय वर्सेस बाहरी का, वो कैंपेन को उन्होंने अपने आप ध्वस्त कर लिया। तीन तीन बाहरी कैंडिडेट को घोषित किया उन्होंने। उसके बाद बहुत सारे फिल्म स्टार को दिया जिनका ज़मीन से कोई ताल्लुक नहीं है। बीजेपी ने भी कोई मिस्टेक किया जिसका दो तीन सीटों पर, जैसे आसनसोल है और एक झारग्राम है, दोनों सीटों पर असर बीजेपी को भी दिख रहा है। जो 2019 में बीजेपी जीती थी, हमारे सर्वे में भी पिछले सर्वे में ये जीतती हुई दिख रही थी, लेकिन इसमें टीएमसी आगे बढ़ते हुए दिख रही है। जो सीए आया उसके बाद जिन सीटों पर प्रभाव देखा जाए उसमें एक बारासात है और बैरकपुर, बैरकपुर से आपको पता होगा कि वहां पे एक अच्छे खासे तादाद हिंदी भाषी क्षेत्रों का भी है और जो मतुआ समुदाय के उनके भी वोटर है।
ठीक ठीक ठीक।
दूसरी तरफ जो टीएमसी ने जो वहां से कैंडिडेट अनाउंस किए, जिसके बाद से वहां के जो एमपी जो बीजेपी से वहां चले गए अर्जुन सिंह, फिर वो वापस आ गए, तो उसका एक इफेक्ट भी देखा जाए तो ये दो तीन सीटों में इफेक्ट देखा जाए।
देखिए ओवरऑल हुआ यह है कि तीन सीटें जो अभी तक टीएमसी जीतती हुई दिखाई दे रही थी वो बीजेपी अब बीजेपी उन सीटों पर लीड पर आ गई है और दो ऐसी सीटें हैं जहां बीजेपी अभी तक नम पोल पोजीशन में थी, वो सीटें अब भी अब टीएमसी जीतती हुई दिखा रही है, यानी प्लस वन अब बीजेपी के खाते में जुड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। तो बीजेपी कहां प्लस हुई है? बैरकपुर, बारासात और बर्धमान दुर्गापुर, ये तीन सीटें पहले टीएमसी के पास जाती दिखाई दे रही थी, अब ये बीजेपी के पास आती दिखाई दे रही हैं। लेकिन दो सीटें ऐसी भी हैं जो बीजेपी के पास थी, अब वो टीएमसी के पास जाती दिखाई दे रही हैं, झारग्राम और आसनसोल। या नेट रिजल्ट ये है कि बीजेपी की एक सीट बढ़ रही है ओवरऑल 42 में से और टीएमसी की एक सीट घट रही है और BJP number one party Bengal के अंदर बन सकती है। अभी हमारे साथ गिरिराज सिंह थे, उन्होंने कहा 25 से कम नहीं, तो हमारा और हमारा सीएनएक्स का दूसरा सर्वे 21 पर तो बीजेपी को कम से कम दिखा ही रहा है इस वक्त भी। क्या कहेंगे आरती?
आसनसोल
एक एक सीट की बात करूंगा मैं, एक बार जरा आरती।
मैं
सौरभ, ये बहुत साफ दिख रहा है कि west bengal में एक्चुअली स्टेलमेट है। टीएमसी इंडिया अलायंस के साथ नहीं जाने से ज़्यादा कोई अंतर नहीं है कि वो टीएमसी नीचे जा रही है या बहुत ऊपर जा रही है। बीजेपी का भी वैसे ही हाल दिख रहा है कि 50-50 बंगाल का जो वोटर है वो आधा इधर है और आधा उधर है, क्लैरिटी नहीं है, पोलराइजेशन दिख रहा है बंगाल में
पोलराइजेशन मतलब आ,
कि बीजेपी एक तरफ और बाकी एक तरफ।
एक तरफ बीजेपी और बाकी तरफ सभी लोग, सभी लोग मिलाकर के। आ, तो फिर से मैं आपको बता दूं कि पश्चिम बंगाल में बड़ा उलटफेर हमारे दूसरे सर्वे में दिखाई दिया, बीजेपी नंबर वन पार्टी बनती हुई दिखाई दे रही है। बैरकपुर, बारासात और बर्धमान दुर्गापुर की सीटें टीएमसी से छीन सकती है भारतीय जनता पार्टी, आ, लेकिन दूसरी ओर टीएमसी बीजेपी अपनी दो सीटें गंवा भी सकती है। ये झारग्राम और आसनसोल की सीट है। समीर जी कुछ बोल रहे थे,
मेरा यह कहना था कि आसनसोल सौ सीट जो थी बाबुल सुप्रियो की, जब उपचुनाव में हारी गई थी भारतीय जनता पार्टी, तो वैसे भी वो टीएमसी के पास चली गई थी सीट, तो मुझे लग रहा है टीएमसी के पास वो बनी रहेगी आसनसोल सीट, बाबुल सुप्रियो के पास वो चली
मैं इस पे
बीजेपी अपनी नंबर वन पोजीशन रिटेन करेगी आपको लगता है?
गई थी। बिल्कुल इससे ज्यादा आएगी, 25 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीतने जा रही है बंगाल के अंदर।
देखिए, आसनसोल में पवन सिंह जो पहले चुनाव नहीं लड़ना चाहते थे, अब चुनाव लड़ना चाहते हैं, तो वहां पे क्या असर होगा? क्योंकि पहले ये बात हो रही थी कि वो उनके खिलाफ बहुत सारे, हाँ, तो मैं यही बोल रहा हूँ कि वहां पे ऐसा नहीं है कि वो श्योरली टीएमसी के पास चला जाएगा, क्योंकि पवन सिंह अब चुनाव लड़ेंगे तो उसका क्या असर होगा।
आसनसोल फिलहाल टीएमसी को दिया गया हमने, दिया हमने, तो आपके हिसाब से ये एक एक और सीट जुड़ेगी बीजेपी के खाते में।
और जो दूसरी आपने सीट की बात की थी, वहां पर जो बीजेपी के पुराने एमपी हैं वो तृणमूल में चले गए हुए हैं।
अर्जुन सिंह
नहीं नहीं नहीं, वो क्या उनका
अरे रीजन वाइज भी आप अगर देख लीजिए
बैरकपुर के अर्जुन सिंह है ना,
नहीं
क्या बदला है,
बैरकपुर के अर्जुन सिंह है ना,
हाँ
अलग अलग क्षेत्रों में बंगाल के क्या क्या बदला है। दक्षिण
बैरकपुर से है ना,
नहीं
पूर्वी बंगाल में 12 सीटें आती हैं, अब यहां बीजेपी 5 सीट जीत रही है, तृणमूल 6 सीट जीत सकती है और इंडिया
झारग्राम
झारग्राम।
बीजेपी के एमपी जो है,
गठबंधन यानी लेफ्ट और कांग्रेस वहां पर एक सीट निकाल सकती है। दक्षिण पूर्व बंगाल का ये हाल है और ये वही जगह है जहां से मैंने आपको बताया जिसमें दो सीट बीजेपी को ऐड हो रही है। दक्षिण पश्चिम बंगाल में अगर आप जाएंगे, साउथ west bengal में अगर आप जाएंगे तो यहां पर टीएमसी की टैली जो है वो बेटर हुई है यहां पर, जहां पर झारग्राम और आसनसोल की सीट जो है वो बीजेपी से टीएमसी को गई है, लेकिन एक सीट बर्धमान दुर्गापुर की सीट जो है वो टीएमसी से बीजेपी को आई है।
मैं झारग्राम की बात कर रहा था।
नेट रिजल्ट प्लस वन यहां भी बीजेपी रहा है, तो उसके हिसाब से बीजेपी यहां 9 सीट जीत सकती है 17 में से, तृणमूल कांग्रेस 8 सीट जीतती हुई हमको दिखाई दे रही है। तो ये दो ही रीजन्स में उलटफेर दिखाई दे रहा है बंगाल के, आ, उत्तर पूर्वी बंगाल और उत्तर पश्चिमी बंगाल। भावेश,
बिल्कुल, देखिए ये जो सीए लाया गया था उसका सबसे ज़्यादा इफेक्ट भी साउथ, साउथ क्योंकि बहुत बड़ा रीजन, इसलिए हमने उसको दो पार्ट में डिवाइड किया। एक जो जहाँ पे एक जो माइनॉरिटी वोट का कंसोलिडेशन है उसको साउथ ईस्ट में और इधर इसमें, तो वहाँ पे सबसे ज़्यादा इफेक्ट देखा। जहाँ पे देखेंगे जो शुभेंदु अधिकारी वाला जो बेल्ट है वहाँ पे बीजेपी पहले भी अच्छा करी थी चार पाँच सीटों पे, सीए आने के बाद वहाँ भी दो तीन सीटों का असर है। लेकिन मेनली जो आप देखेंगे वो जो साउथ ईस्ट एरिया जहाँ पे बनगांव ये सब एरिया थे, वहाँ पे पहले बीजेपी पहले भी आगे थी, दो हज़ार उन्नीस में भी जीती थी।
इन 10 दिनों के अंदर जो आपने दूसरा सर्वे किया, इन 10 दिनों में जब सीएए का फैक्टर जोर जोर शोर से अब लोगों के बीच में पहुंच गया और अभी भी उसको लेकर के बहुत शोर मचाया जा रहा है, क्या हम आपके इन सर्वे के दूसरे नतीजों को ऐसे भी पढ़ सकते हैं कि बीजेपी अब मोमेंटम गेन कर रही है बंगाल में, जो जो पीछे चल रही थी अब वो तृणमूल कांग्रेस से आगे निकल रही है और ये मोमेंटम आगे बढ़ता जाएगा? क्या ऐसे पढ़ना ठीक होगा?
देखिए, अभी एक फैक्टर आना बाकी है। संदेश खाली पर अभी भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ इस लड़ाई को सड़क पर लाने जा रही है और इसका आपको असर देखने को मिलेगा बंगाल के अंदर। कंप्लीट पोलराइजेशन होगा। वहां पर स्थिति ऐसी है कि संदेश खाली का एक बहुत बड़ा संदेश है कि यदि इसी प्रकार से ममता बनर्जी का शासन रहा तो हिंदू बहु बेटियों के लिए जगह नहीं बचेगी, उनके अस्तित्व के खतरे वहां पर सामने दिख रहे हैं।
लेकिन
और ये खास करके आप देखिए मालदा वाला एरिया जो है, जो कहाँ से टीएमसी को गेन हो रहा है, मालदा वाला एरिया, आप दक्षिण मालदा, दक्षिण मालदा उत्तर, बसीरहाट, ये वो सब इलाके हैं जहां पर काफी दंगे हुए हैं।
प्रोफेसर मैं कह रहा हूं ये फैक्टर, ये तो ये मुद्दा तो ऑलरेडी फैक्टर्ड इन है, ये तो एक महीने पुराना मुद्दा है।
नहीं नहीं, देखिए मैं बिल्कुल फैक्टर है, लेकिन जब ये कैंपेन में जाता है तो इसका फोर्स मल्टीप्लाई कर जाता है।
मैं
मैं इसका असर आपको देखने को मिलेगा।
एक कमेंट इस पर आरती आपका।
मैं
आ, बिल्कुल देखिए पोलराइजेशन ऑलरेडी है, इसीलिए जो नंबर दिख रहे हैं आपको बीजेपी का एक सीट ज़्यादा है टीएमसी से, तो वो दिखा रहा है कि पोलराइजेशन है। और यही जो संदेशखाली का जो रेफरेंस है वो उसमें ऑलरेडी दिख रहा है कि ये हुआ है, तभी वो मुस्लिम कंसोलिडेशन की जो बात कर रहे हैं, मुस्लिम वोट बैंक जो है वो इस तरफ जा रहा है, वो टीएमसी के पास जा रहा है।
नहीं नहीं, वो ये कह रहे हैं कि भी संदेश खाली जब प्रचार में
नहीं नहीं नहीं,
ये मैं
आएगा, जब खासकर
आरती आरती
आपको थोड़ा सा सीए पे
प्रधानमंत्री इसको उठाएंगे।
आरती आरती मुस्लिम मार आरती मुस्लिम कंसोलिडेशन बंगाल की राजनीति में हमेशा से रहा है।
सीए पे मैं थोड़ा बता दूं,
पहले वो सीपीएम का वोट बैंक हुआ करता था, अब वो टीएमसी का वोट
हाँ, अब टीएमसी का है, टीएमसी का है।
मैं सीए का असर आपको
बैंक है। हिंदू कंसोलिडेशन पिछली दफा हुआ था, लेकिन वो उतना नहीं हुआ था जो इतना इस बार हमको देखने को मिलेगा वहां पर, क्योंकि
हाँ, जितना
देख,
वे इलेक्शन से ठीक पहले जो है वो संदेश खाली की घटना आई है और वो वो हृदय विदारक घटना है।
ऑलराइट, आप कह रहे हैं सीएए, संदेश खाली दोनों मुद्दों का अभी बीजेपी को मोमेंटम मिलना बाकी है, नंबर बीजेपी
बाकी है
मैं
का भी बढ़ेगा। ओके,
बिल्कुल,
सीए मैं आपको सीए का समझा देता हूँ प्रभाव कैसे होगा। जो आप माथुआ कम्युनिटी कहते हैं, 10 से 15 फीसदी बंगाल में ये कम्युनिटी है और ये जो है ये दक्षिण बंगाल की तरफ है, जिसे नादिया का क्षेत्र भी कहते हैं। वहाँ पर 5 लोकसभा की ऐसी सीट्स हैं जिस पर इसका प्रभाव पड़ेगा, जिसमें मैं आपको ऐसे बताऊं, बगांव और रानाघाट ये ऐसा एरिया है जिस पे इनका प्रभाव पड़ेगा। दूसरी तरफ ऐसा नहीं है कि यही कम्युनिटी है, इसके अलावा राजवंशीज और नामा सुंदर ये एक और दो कम्युनिटीज हैं जो कि इसी तरह से हैं और ये भी जो है आपके बांग्लादेश से आए हुए हैं, शरणार्थी हैं। इनका असर जो है आपको उत्तर बंगाल में दिखाएगा, उत्तर 24 उत्तर परगना में दिखाई देगा।
सीएए का असर अभी दिखना बाकी है
मैं ये बता रहा हूं कि ये और असर होगा, यही मैं आपको बता रहा हूं।
और असर होगा।
इसमें ये बीजेपी के लिए है।
ये, ये पॉजिटिव किसके लिए होगा? बीजेपी का, बीजेपी की पॉजिटिव होगा।
जलपाईगुड़ी, बालूरघाट, कूच बिहार, ये सारी कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं जिस पे आपको इसका असर
सके तो आप भी ये मान रहे हैं कि बीजेपी की सीटें यहां से और बढ़ेंगी?
बढ़ सकती।
ठीक है,
यहाँ से 25 से ऊपर ही जाएगी बंगाल। बंगाल आपको आश्चर्यचकित करेगा इस बार।
समीर जी मानते हैं इस बात को?
इसमें कोई दो राय,
संदेश खाली, सीए, सबका असर दिखना बाकी है अभी।
सबका राम जन्मभूमि का भी असर बंगाल के अंदर आपको देखने को मिलेगा एक बड़े वर्ग के अंदर। और देखिए 2014 के अंदर भारतीय जनता पार्टी के बंगाल के अंदर सिर्फ दो सीटें थे। 10 साल में अगर भारतीय जनता पार्टी दो से अगर 24 सीटों पर जा रही है या 22 सीटों पर जा रही है, ये बताता है कि बंगाल के अंदर एक बड़ा वर्ग है जो भारतीय जनता पार्टी के हिंदुत्व के साथ जुड़ते जा रहा है। प्रधानमंत्री मोदी ने जो 10 साल काम किया उससे जुड़ता जा रहा है, और ममता बनर्जी ने जो 10 साल प्रशासन दिया है बंगाल के अंदर उससे नाराज होकर भारतीय जनता पार्टी की तरफ शिफ्ट हो रहा है। भारतीय जनता पार्टी की ग्रोथ का सबसे बड़ा कारण यही बनने जा रहा है बंगाल में।
अब मैं एक ऐसी बात कहूंगा, आप कहेंगे कि ये इतने सारे बड़े मुद्दों के बीच में कौन सी छोटी चीज की हम चर्चा कर रहे हैं, लेकिन दोस्तों चुनाव है और चुनाव में हर चीज मैटर करती है। ममता बनर्जी को लगी चोट, ममता बनर्जी को जो चोट लगी है, असेंबली इलेक्शन याद कीजिए,
मैं उनको नहीं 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 नहीं
बिल्कुल बिल्कुल
असेंबली इलेक्शन याद कीजिए आप,
मैं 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 वही एक देखिए एक सामान्य एक सामान्य एक मैं, मैं,
पैर में चोट लगी थी उनके और उसके बाद इलेक्शन बदल गया था।
व्हील चेयर पे।
मैं एक सामान्य, लेकिन इस बार एक सामान्य रिक्शा वाले का कमेंट था, ये क्या कारण है कि ममता बनर्जी को हमेशा चुनाव के पहले ही सर में चोट लगती है और टांके लग जाते हैं।
ठेला भी
तो जनता भी जो है, उन्होंने इसको भुनाने की कोशिश की। उन्होंने पहले कहा कि हम घर में टहल रहे थे, अपने कमरे में टहल रहे, हमको किसी ने पीछे से धक्का दिया और बंगाल पुलिस ने कहा कि हम इन्वेस्टिगेशन भी करने जा रहे हैं। अरे वाह,
मैं वजह पे जाता ही नहीं, मैं आपसे ये कह रहा हूं ममता बनर्जी एक बहुत ही जुझारू मंझी हुई राजनेता है। चुनाव लड़ना और जीतना उनको आता है।
कोई दो राय नहीं। देखिए एक बात, एक बात बताएं, देख सौरभ जी, सौरभ जी 33% मुसलमानों का कंसोलिडेटेड वोट बैंक जिसमें बांग्लादेशी मुसलमान है, वो उनकी ताकत है।
तीसरी बार मुख्यमंत्री इसीलिए वो बनी है। वो जानती है कि चुनाव में हर चीज चलती है।
जिस दिन वो खत्म हो जाता ना, यदि बंगाल में एनआरसी लागू हो जाता, ममता बनर्जी की राजनीतिक मौत हो जाती। दुर्भाग्य है कि इस देश का सेकुलरिज्म जो है वो उनको जिंदा रखे हुए हैं, तथाकथित सेकुलरिज्म।
वो, वो तो चलिए आज भी, आज तो आज भी वो बांग्लादेशी मुसलमान है ना, वोट तो आज भी डालेगा।
हाँ, वोट डालेगा उस, मैं तो कह रहा था कि खास करके बिहार से और बंगाल से दिल्ली में भी ये एनआरसी होना चाहिए। बांग्लादेशी मुसलमान चाहे वो 50 साल से क्यों नहीं रहा, उनका आप उनका उन,
अब अब एनआरसी कब होगा इस पर तो बहुत लंबा डिबेट हो जाएगा।
ये
ममता बनर्जी की चोट
बिल्कुल सौरभ, मुझे लगता है कि ममता बनर्जी को अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए। वो जिस तरह से उन्होंने इतना बड़ा एक नैरेटिव चलाया विमेन को लेकर, औरतों के लेकर कि औरतों का सम्मान नहीं किया जा रहा है, मोदी जी पे उन्होंने प्रहार किया था, आपको याद होगा कि वो हाँ कि वो नहीं करते आ, सम्मान नहीं करते महिलाओं का, तो वो अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए।
असेंबली इलेक्शन के अंदर।
बाकी मुझे लगता है सीएए का शायद अभी और इफेक्ट होगा, बाकी मुझे नहीं लगता कि बाकी सारे फैक्टर्स आपके इसमें दिख रहे हैं। सीएए कितनी पकड़ लेता है आने वाले दिनों में, एक महीने में, उसका असर क्या होगा west bengal में,
अभी सौरभ जी इसमें
अब
मुझे लगता है
बंगाल
लेकिन मेरा एक कहना है सीए सीएए दोनों तरफ काम करेगा। सीएए ममता बनर्जी का वोट भी कंसोलिडेट करेगा, इधर हिंदू वोट भी कंसोलिडेट करेगा, और वो हो क्या वो हो नहीं चुका। जिस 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 दिन से वहां पर ऐलान होने शुरू हो गए कि सीएए आएगा आएगा, होम मिनिस्टर ने कहा, और अब सीएए आ चुका है देश के अंदर।
चूंकि चूंकि
बिल्कुल
लेकिन सौरभ देखिए, सीएए अभी आया है, रिसेंटली आया है, उसमें अभी इम्पैक्ट कितना जाएगा, वो कितना इफेक्ट करेगा वोटर बेस को, वो देखना।
नहीं, सीएए तो 2019 में आ चुका है, कानून बन चुका है लोकसभा राज्यसभा में, और यह तय था कि लागू होगा।
लेकिन नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन
और अमित शाह तो 40 बार बोल चुके हैं कि चुनाव के पहले सीएए देश के अंदर लागू होने वाला है, देश का कानून बनेगा। और खास तौर से वो ममता बनर्जी का जिक्र करते थे कि ममता बनर्जी कितनी भी कोशिश कर ले इस कानून को रोक नहीं सकती है, पूरे देश के अंदर लागू होगा। तो सीएए के लेकर बंगाल की जनता को मालूम था यह लागू होने वाला है। मुझे ऐसा लगता है कि प्रधानमंत्री मोदी के प्रचार प्रचार अभियान में उतरने के बाद, अभी तो प्रधानमंत्री मोदी ने बंगाल के अंदर प्रचार शुरू नहीं किया जिस तरीके से वो करते हैं, अभी समय, अब अधिसूचना आज जारी हुई है, जब प्रधानमंत्री वहां प्रचार करेंगे, अमित शाह प्रचार करेंगे, भारतीय जनता पार्टी का संगठन जुड़ेगा, संदेश खाली का जिक्र होगा, सीएए का जिक्र होगा, प्रधानमंत्री मोदी के 10 साल का जिक्र होगा, बंगाल के घुसपैठियों घुसपैठियों का जिक्र होगा, रोहिंग्या का जिक्र होगा, ये सब बातें जब चुनाव में प्रधानमंत्री मोदी उठाएंगे तो मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी 25 से ज्यादा सीटों पर उस समय पहुंच जाएगी।
एक एक आदमी का एक आदमी का बयान आज याद करना चाहिए, प्रशांत किशोर। प्रशांत किशोर वो इलेक्शन स्ट्रेटेजिस्ट जो कि पिछले विधानसभा चुनाव में बंगाल में ममता बनर्जी की पार्टी का काम देख रहे थे, और उन्होंने उस वक्त ये भविष्यवाणी दी, उस उस वक्त ये भविष्यवाणी की थी कि बीजेपी डबल डिजिट में नहीं जाएगी, मतलब सौ सैकड़ा पार नहीं करेगी, और उनकी बात सही साबित हुई। जब बीजेपी के नेता दावा करते थे 200 सीट आएगी, प्रशांत किशोर की बात तब साबित हुई थी। आज प्रशांत किशोर ये कह रहे हैं कि पश्चिम बंगाल का नतीजा देखकर हर कोई चौंक उठेगा, और वो बीजेपी के लिए ही बात कह रहे हैं, बीजेपी के फेवर में, कि बंगाल ऐसा नतीजा देगा बीजेपी के लिए कि हर कोई चौंकेगा उसको देखकर।
फेवर में कह रहे हैं, बिल्कुल
देखिए, बड़ा पोलराइज चुनाव होने जा रहा है ये।
मैं कह रहा, मैं मैं प्रशांत किशोर बोल रहे थे तो आप बोला, हम, हम बोल रहे हैं तो आप चौंक नहीं रहे।
नहीं नहीं नहीं, मैंने इस कॉन्टेक्स्ट में बताया कि उन्होंने चुनाव लड़वाया था, विधानसभा का चुनाव ममता बनर्जी को लड़वाया था, और वो
बिल्कुल।
मैं, मैंने भी कहा था इलेक्शन विधानसभा में वोट का गिनती होने से पहले मैंने कहा था छत्तीसगढ़ भारतीय जनता पार्टी जीतने जा रही है।
ये बात कह रहे थे।
पता नहीं भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को सद्बुद्धि क्यों नहीं आ रही है कि रोज वो दिल्ली में आते कहते हैं कांग्रेस का थोड़ा सा एज है, थोड़ा सा एज है, पता नहीं कहां से उन्होंने ऐसा सर्वे कराया था। ये बहुत स्पष्ट है कि पश्चिम बंगाल में इस बार भयंकर पोलराइजेशन होने जा रहा है। हिंदू वोट बैंक आपको देखने को मिलेगा पश्चिम बंगाल की राजनीति में पहली बार, जैसे उत्तर प्रदेश में आपको देखने को मिल रहा है और उत्तर प्रदेश ने सारे समीकरणों को ध्वस्त कर दिया है, बंगाल ऐसे सारे समीकरणों को ध्वस्त करके as a Hindu state vote करने जा रहा है।
भावेश,
देखिए, अ, अभी हमने जितनी भी सीटों की बात की, अ, पहले मैं एक वाकया याद दिला, जब हमने सितंबर अक्टूबर में पिछली बार सर्वे किया था तो आपको याद होगा उसमें बीजेपी 10 सीटों पे आ गए थे, सिर्फ 10 सीटों पे। तो उस टाइम एक पूरा नैरेटिव था कि बीजेपी बंगाल में लगभग खत्म हो गया, पूरा डाउनवर्ड्स है। लेकिन उसके बाद क्या क्या हुआ जो अभी हम लोग डिस्कस करते हैं, क्या सीए का इफेक्ट है या संदेश खाली है, बिल्कुल इन दोनों का इफेक्ट है। अब जितनी भी सीटें बची है, जिसमें 3-4 ऐसी सीटें जहां पे सीए का असर हो सकता है या कुछ स्थानीय कारण की वजह से फेरबदल हो सकता है, लेकिन
सीए का असर पैन स्टेट नहीं है, मतलब पूरे राज्य में नहीं है।
जी सीए का जहां जहां असर है वो मैं बता देता हूँ। एक तो, अ, जो, अ, नॉर्थ 24 परगना है, उसके बाद नॉर्थ 24 साउथ में भी थोड़ा बहुत डिस्कस है, उसके बाद, अ, जो वर्धमान दुर्गापुर के आसपास है, उसके बाद नादिया डिस्ट्रिक्ट के आसपास है, जो बॉर्डर से लगी हुई जितनी भी सीटें उस पर है। तो 9 सीटें ऐसे जिसमें बहुत ज़्यादा असर है, थोड़ा थोड़ा करके जैसे बर्धमान पूर्व, पूर्व है, बर्धमान दुर्गापुर और ये, अ, बोलपुर में भी है, इस समय थोड़ा थोड़ा दो दो असेंबली में इस पे इसका असर है। तो बोलपुर जैसे अभी बहुत पीछे है, वहाँ पे थोड़ा बहुत पीछे है। संभव है कि यदि कैंपेन आगे बढ़े सीए को लेकर बहुत एग्रेसिव कैंपेन बीजेपी की, तो यहाँ पे बीजेपी आगे आ सकती है, लेकिन कुछ और स्थानीय कारण की वजह से हो सकता है कुछ सीटों में फेरबदल हो। लेकिन बीजेपी, टीएमसी और बीजेपी के और ज़्यादा यदि एडवांटेज यदि देखना है तो बीजेपी के लिए जो सबसे बड़ी चुनौती है पूरे बंगाल के में वो है भद्रलोक वोट, जो बीजेपी से अभी भी उस तरह से नहीं जुड़ पा रहा है, जिसके वजह से आप देखेंगे जो पूरा जो, अ, ग्रेटर, ग्रेटर कोलकाता जो रीजन है उसमें बीजेपी सिर्फ सिर्फ एक सीटों पे अभी आगे दिख रही है।
कोलकाता दक्षिण,
वो पूरा जो, अ, बेल्ट है बीजेपी की वो सबसे ज़्यादा नुकसानदायक है।
हावड़ा, कोलकाता उत्तर, कोलकाता दक्षिण, जादवपुर, ये चार सीटें।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसमें आपको कोई कोई गुंजाइश भी दिखती है बीजेपी के लिए कि ये नीले से भगवा हो?
हावड़ा में हो सकता है कि कुछ चेंजेज आए आने वाले दिनों में, लेकिन बाकी कोलकाता में बहुत ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि वहाँ पे जो एक कम्युनिटी है ना वो बीजेपी की पॉलिटिक्स को पसंद नहीं करती। बीजेपी, मुझे नहीं पता कि बीजेपी उनसे जुड़ने की कोशिश क्यों नहीं करती या उनको अपने पास लाने की कोशिश भी क्यों नहीं करती। कोशिश जरूर हुआ, पिछले विधानसभा में कोशिश जरूर हुआ था, लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं हुआ था। आप उनका इतिहास देखिए, वो जहाँ जा रहे थे लेफ्ट के पहले साथ जुड़े थे, फिर अभी टीएमसी के साथ बहुत ही कंसोलिडेटेड रहे हैं। इसीलिए यहाँ पे यदि बीजेपी का और ज़्यादा एडवांटेज है तो इन कम्युनिटी को साथ लाना बहुत जरूरी होगा।
ये भद्रलोक क्या है और क्यों इस तक बीजेपी आरएसएस क्यों नहीं इसको मना पाती?
देखिए, नहीं नहीं, मैं, मुझे लगता है कि पिछले एक दशक के अंदर भद्रलोक के पास बहुत कम्युनिकेट किया गया है, कई बैठकें हुई हैं उनके साथ। मुझे लगता है भद्रलोक वो है जो बंगाल का जो एलीट ब्राह्मण, जिसको अपर मिडिल क्लास जो बोलते हैं, कास्ट भी आप उसमें रखें, जो धोती कुर्ता, वाइट धोती कुर्ता पहन करने वाला, इसलिए कहा जाता था कि बुद्धदेव भट्टाचार्य जरूर इंग्लैंड से पढ़कर वो आ, जो है वो इंग्लैंड से पढ़ कर के आए थे, लेकिन जब धोती कुर्ता पहनते थे तो वैसा ही पहनते थे जैसे, ताकि वहाँ के लोक में जो है ना भद्र लोक के साथ अपने आप को कनेक्ट कर सकें।
किसको कहते हैं आप भद्रलोक?
तो ये जो बंगाली ब्राह्मण और एलिट क्लास है जो कलकत्ता के आसपास, जो जिसे आप कह सकते हैं कि जिसने पूरे बंगाल को और भारतीय भारत के रेनेसा को खड़ा किया, जिसे हम पुनर्जागरण, भारत का पुनर्जागरण कहते हैं, तो वो उसी भद्रलोक की ही देन थी। तो उसके साथ जिसको इंटेलेक्चुअल क्लास भी आप उसे कहते हैं, जो जो संपन्न क्लास भी आप कह सकते हैं, जो अपर कास्ट का भी वो हिस्सा बनता है, जो बंगाल की नैरेटिव, नहीं मैं तो
ठीक है, आप बंगाली होते तो आपको कह देते।
देखिए
<laughs> आप कह सकते हैं।
ठीक है,
देखिए मैं आपको एक चीज़ कह, हम बा, बहुत बार बात करते हैं संदेश खाली की क्या असर होगा संदेश खाली। आप खुद दिखा रहे हैं बशीरहाट जो है वो टीएमसी जीत रही है, तो अगर बशीरहाट टीएमसी जीत रही है तो संदेश खाली का असर बहुत ही लिमिटेड रहेगा और पूरे प्रदेश में नहीं होगा।
नहीं, वहाँ बीजेपी नहीं जीत सकते स्थानीय कारण से,
वहाँ वहाँ
मैं बता रहा
कैसे जीतेगी?
वहाँ का
हूँ, तो
लगभग
कौन सी सीट बोला आपने?
बशीरहाट
नहीं नहीं,
तिरपन परसेंट
बशीरहाट में अगर वो नहीं जीती,
बशीरहाट।
बसीरहाट का परसेंटेज जो
बसीरहाट में 53 परसेंट मुस्लिम है, वहाँ जीतना
बशीरहाट का बड़ा सिंपल वो है।
क्यों, क्या क्या खा, एक से क्या खास है बशीरहाट में?
बीजेपी।
देखिए बशीरहाट जो है मुस्लिम
मुस्लिम पॉपुलेशन,
अभी टीएमसी के पास है।
पॉपुलेटेड, मुस्लिम बहुल्य इलाका है और यहाँ से टीएमसी ने अपना जो पिछली कैंडिडेट हैं उनको भी चेंज किए।
हम्म, संदेश खाली वाला बशीरहाट है या संदेश खाली इसी में आता है?
ये संदेश खाली, ये ये संदेश खाली का है।
नुसरत जहां को हटा दिया।
नुसरत जहां को हटा के एक और कैंडिडेट उन्होंने दिया है और वो भी मुस्लिम कैंडिडेट।
आप अभी संदेश खाली की बात कर रहे थे, वो सीट तो जा रही है टीएमसी को।
देखिए बंगाल
मैं देखिए मैंने कहा ना, अब आप कहें कि आप मालदा में भारतीय जनता पार्टी जीत जाए, ये लगभग असंभव है, क्योंकि बंगाल की ऐसे कॉन्स्टिट्यूएंसी है जहां 56% मुस्लिम पॉपुलेशन है, 60% मुस्लिम पॉपुलेशन है, और यह सारे बांग्लादेशी मुसलमानों के आने के कारण ये पूरी डेमोग्राफी चेंज की है।
और यही कांग्रेस ने जीती थी पिछली बार।
बंगाल के बांग्लादेश से लटे हुए सीमा, आप कहें कि नादिया में कैसे भारतीय जनता पार्टी है, नादिया में जीत ही नहीं सकती है भारतीय जनता पार्टी, वो पूरा का पूरा मुस्लिम डोमिनेटेड एरिया है।
मालदा उत्तर और बेलूर घाट, ये बहरामपुर।
किशनगंज क्यों नहीं भारतीय?
तो बीजेपी को नहीं चाहिए क्या मुस्लिम वोट?
नहीं नहीं, बीजेपी को चाहिए, लेकिन बीजेपी को उन शर्तों पर नहीं चाहिए ना जो कहे कि इस देश में शरिया लागू होना चाहिए तभी हम सुरक्षित हैं। जो वो मुसलमान कहना चाहता हो, जो बांग्लादेशी मुसलमान कहना चाहता हो, भारतीय जनता पार्टी उस शर्तों पर अपनी राजनीति नहीं कर सकती है जिस शर्तों पर श्रीमती सोनिया गांधी तैयार है, जिन शर्तों पर ममता बनर्जी तैयार है या बाकी विपक्षी पार्टियां। आप कैसे देख सकते हैं पूरी बिहार की डेमोग्राफी जो है, जिसे सीमांचल आप कहते हैं, बांग्लादेशियों ने इन्फिल्ट्रेट करके पूरी डेमोग्राफी वहां बदल दी है। वहां क्या नहीं हो रहे हैं, क्या कुकर्म और धतकर्म नहीं हो रहे हैं। लेकिन फिर भी मैं तो भारतीय जनता पार्टी को भी कहता था कि आपको नीतीश ने अपनी राजनीति चमकाई, भारतीय जनता पार्टी को इसका खुला विरोध करना चाहिए था, लेकिन वैसा नहीं हो पाया। अलीगढ़ का कैंपस कहां जा बन, बन रहा है? सीमांचल में बन रहा है। क्यों भाई, क्यों बनना चाहिए ऐसी चीजें? वो मूवमेंट वहां से खड़ा होता है। तो मुझे लगता है कि इन चीजों पर भारत के नागरिकों को अभी जगाने की आवश्यकता है। वो जागेंगे तो इसका परिणाम अलग आएगा।
देखिए, मैं तो यही कहूँगी कि सीएए का असर अभी देखना बाकी है। मुझे लगता है फिर भी थोड़ा बहुत असर तो देख ही रहे होंगे आप। कुछ जो अभी आने वाले दिनों में सीए, क्योंकि डिस्कोर्स चल रहा है पब्लिक में, सीएए जो है और ऑपोजिशन भी जो लगातार ऑपोजिशन दिखा रही है सीएए पे, वो इंटरनेशनल खबर भी है, नेशनल खबर भी है, तो जिस तरह का विरोध हो रहा है उस पर, उसका असर हमें कुछ सीटों में दिखाई देगा।
थोड़ा सा अब इसका
सौरभ, मैं एक बात और बोलूंगा, जो आप बर्धमान दुर्गापुर की बात करते हैं, कीर्ति आज़ाद ने इस सीट को बहुत सालों से नर्चर किया है। काफ़ी स्ट्रांग कैंडिडेट कीर्ति आज़ाद जो है टीएमसी की तरफ से यहाँ हो सकते हैं। यहाँ पे जो हम बीजेपी को सीट दे रहे हैं, ये जो है एक ऐसी सीट होगी जहाँ पे आपको काफ़ी मुकाबला दिखाई देगा।
नहीं, मेरे ख्याल से बहुत वीक कैंडिडेट है। पहले बीजेपी के दो बार सांसद दरभंगा से थे, फिर फिर झारखंड चले गया और इस पर फिर <laughs> बहुत वीक कैंडिडेट है, शायद वही वजह कि टीएमसी वहाँ पीछे भी है।
देखते हैं। हाँ, पर उन्होंने उन्होंने इस कॉन्स्टिट्यूएंसी को बीजेपी के लिए बनाया था।
नहीं नहीं, उनको मैंने बहुत ज्यादा उनको बंगाल का कैंडिडेट माना भी नहीं जाता है वहां पर
अरे हाँ,
बिल्कुल,
बर्धमान में उनको।
अच्छा, हमारे पॉलिटिकल एडिटर, एडिटर देवेंद्र पराशर भी लगातार बने हुए हैं हमारे साथ।
वो वैसे भी दिल्ली की पॉलिटिक्स करते थे पहले।
माफी चाहता हूं देवेंद्र, मुझे लगा शायद आप इस वक्त नहीं है इस, इस सेगमेंट में हमारे साथ, तभी मैं आप, आपके पास नहीं आ पा रहा था। लेकिन हम लोग बंगाल की बहुत बात कर रहे हैं। हमारा दूसरा सर्वे ये कह रहा है कि BJP number one party TMC को पछाड़ करके अब बंगाल के अंदर बन सकती है।
और इस आंकड़े में एक सौरभ बिल्कुल हैरानी नहीं होनी चाहिए जब चार जून को नतीजे आएंगे, क्योंकि मोमेंटम उधर जाता नजर आ रहा है। सीट वाइज के हिसाब से अगर बात कर लें, जैसे अभी जिस सीट की आप बात कर रहे थे बर्धमान दुर्गापुर, वो बीजेपी के लिहाज से आसान सीट बिल्कुल भी नहीं है। पिछली बार क्योंकि एस एस अहलुवालिया थे और अगर पार्टी के इंसाइडर्स की बात मैं बताऊं तो एस एस अहलुवालिया की जो पत्नी है, उनके लोग टीएमसी में, मतलब उनके भाई, उनके दूसरे रिश्तेदार टीएमसी में बहुत इफेक्टिव नेता हैं, बहुत बेहतर तरीके से मैनेजमेंट हुआ था, तब वो सीट बीजेपी निकाल पाई थी। इस बार अभी तक पहले तय किया गया था कि एस एस अहलुवालिया को ही रिपीट किया जाए, उसके बाद उसमें बीजेपी कुछ चेंजेस करना चाह रही है। अग्निमित्रा पॉल के बारे में सोचा गया, फिर फीडबैक आया कि वो चुनाव को नहीं निकाल पाएंगे, हार सकती हैं, तो वो सीट उतनी आसान नहीं है जितनी नज़र आ रही है। बाकी ये है कि सात आठ सीटें ऐसी हैं जो कि बीजेपी इस बार फोकस कर रही है पिछली अपनी सीटों को रिटेन करने के साथ साथ टीएमसी से छीनने के लिहाज से। उन सीटों की बात कर रहे हैं तो उसमें से कांठी, तामलुक, घाटल, कोलकाता नॉर्थ सुदीप बंदोपाध्याय को हराने के लिहाज से पूरी तैयारी बीजेपी कर रही है। तापस राय के ज्वाइनिंग के बाद उसकी संभावना और ज़्यादा बढ़ गई है। कृष्ण कृष्णानगर महुआ मोइत्रा को हटाने की पार्टी पूरी तैयार कर रही है। बर्धमान पूर्व की बात कर रहे हैं या मथुरापुर की बात कर रहे हैं, ये सात आठ सीटें ऐसी हैं जो कि अभी टीएमसी के पास हैं और वहाँ से बीजेपी ये कोशिश कर रही है कि उन सीटों को अप, अपने अपने पास लेकर आकर पच्चीस तक वो आंकड़ा पहुंचाया जाए। शुभेंदु अधिकारी के दोनों लोग जो उनके दो सांसद हैं, कांटू और तामलुक में, दोनों बीजेपी ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हैं। तो बीजेपी कुल मिलाकर एक बेहतर स्थिति में नजर आ रही है पच्चीस के आंकड़े के आसपास बनिस्पत टीएमसी के। हालांकि बीजेपी के पास जो अभी सीटिंग सीटें हैं सौरभ, उसमें लॉकेट चटर्जी वाली जैसे सीट की बात कर लें तो ऐसी सीटें हैं जो कि डिफिकल्ट रहेंगी, ये निकालना इतना आसान नहीं रहेगा। लेकिन दूसरी तरफ टीएमसी की सात आठ सीटें ऐसी हैं जहां पर बीजेपी अच्छा करने की फिराक में है और वो ग्राउंड पर असर भी नजर आ रहा है। सौरभ?
जी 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 देवेंद्र।